जम्मू कश्मीर में गठबंधन सरकार गिरने पर बीजेपी को घेरने वाले राहुल गांधी के बयान पर अब किरेन रिजिजू ने पलटवार किया है। केंद्रीय मंत्री रिजिजू ने न सिर्फ राहुल गांधी बल्कि उनके परिवार और पार्टी तक को अपने बयान में लपेटा है। जम्मू कश्मीर में गठबंधन सरकार गिरने पर करीब एक महीने के सीज फायर के बाद सुरक्षा बलों ने आतंकियों के खिलाफ एक बार फिर कमर कस ली है। 17 जून को गृह मंत्रालय के आदेश के बाद से ही सेना और सुरक्षा एजेंसियों ने अपनी नई हिट लिस्ट तैयार कर ली है। इस लिस्ट में राइफलमैन औरंगजेब की हत्या की पूरी साजिश करने वाले ठोकर का नाम सबसे ऊपर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नरेंद्र मोदी ऐप के जरिए देश भर के किसानों से बात करते हुए दिखे। पीएम मोदी ने कहा कि ये सरकार किसानों के लिए पूरी तरह से समर्पित है और हमने तय किया है कि 2022 तक देश के सभी किसानों की आय दुगनी की जाए। दाती महाराज ने मंगलवार दोपहर को चाणक्यपुरी क्राइम ब्रांच में सरेंडर कर दिया। बता दें कि दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने रेप के मामले में पेश होने के लिए बुधवार तक का समय दिया था। दाती महाराज पर अपनी एक शिष्या के साथ बलात्कार का आरोप है। पीड़िता ने आरोप लगाया है कि दाती महाराज के दिल्ली और राजस्थान स्थित आश्रमों में उसके साथ यौन उत्पीड़न हुआ। आतंकियों के द्वारा अपहरण और बाद में हत्या किए जाने के बाद जवान शहीद औरंगजेब के परिवार से मुलाकात करने रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण बुधवार को जम्मू कश्मीर के पुंछ पहुंची। निर्मला ने यहां औरंगजेब के परिजनों से मुलाकात की। शहीद औरंगजेब के परिवार से मिलने के बाद निर्मला सीतारमण ने कहा कि आज मैंने औरंगजेब के परिवार के साथ समय बिताया और ये परिवार पूरे देश के लिए प्रेरणा है। जम्मू कश्मीर में आतंकियों के खात्मे को चलाए जाने वाले ऑपरेशन ऑल आउट से राजनीति आउट हो चुकी है। अब सुरक्षा बल बिना किसी राजनीतिक हस्तक्षेप के आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई कर सकेंगे। इसी संबंध में डीजीपी एसपी वैद्य ने बुधवार को एक चैनल से बातचीत में कहा कि आने वाले दिनों में आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन तेज होगा। दिल्ली में पिछले लगभग 10 दिनों से चल रहा सियासी ड्रामा फिलहाल खत्म हो गया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गवर्नर हाउस में पिछले 9 दिनों से चल रहे अपने धरने को खत्म कर दिया है। एक बार फिर वो काम पर लौट आए हैं, लेकिन इसी के साथ अरविंद केजरीवाल विपक्षी दलों पर वार करते हुए भी दिखे। केजरीवाल के ही पुराने साथी योगेंद्र यादव ने भी उन पर निशाना साधा। दुनिया के नंबर वन टीम इंग्लैंड ने अपनी घरेलू जमीन पर तीसरे वनडे मैच में ऑस्ट्रेलिया को 242 रनों के विशाल अंतर से मात देते हुए पांच वनडे मैचों की सीरीज में तीन शून्य से अजय बढ़त बना ली। पाकिस्तान में 25 जुलाई को होने वाले आम चुनावों को लेकर निर्वाचन आयोग ने पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ के बाद मंगलवार को पाकिस्तान के दो और बड़े नेताओं को झटका दिया है। आयोग ने पूर्व प्रधानमंत्री और पीएमएल नेता शाहिद खाकान अब्बासी का नामांकन पत्र खारिज कर दिया है। इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्रमुख नेता इमरान खान का नामांकन पत्र भी खारिज करता दिखा। तमिलनाडु की अनुकृति वास ने मिस इंडिया 2018 का खिताब अपने नाम किया। मिस इंडिया के इस शानदार इवेंट के जज पैनल में Malaika Arora, बॉबी देओल, कुणाल कपूर, क्रिकेटर इरफान पठान और के एल राहुल शामिल थे।